उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने डिपो परिसर में स्मार्ट ऑटो कोच वॉश प्लांट के जरिए ट्रेनों की धुलाई शुरू होने जा रही है। जीरो डिस्चार्ज पॉलिसी के तहत ऑटो कोच वॉश प्लांट में रिसाइकिल्ड पानी का प्रयोग किया जाएगा। इस प्लांट की मदद से पानी और बिजली की बचत होगी।
मेट्रो का कार्य तेजी से चल रहा है। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने मेट्रो ट्रेन के शुभारंभ के बाद लगातार प्रायोरिटी कॉरिडोर के एलिवेटेड भाग में मेट्रो ट्रायल किया जा रहा है। मेन लाइन पर ट्रायल किए जाने से पहले यूपी मेट्रो ने smart auto coach wash plant के जरिए पहली बार ट्रेन की धुलाई की। उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने डिपो परिसर में smart auto coach wash plant के जरिए ट्रेनों की धुलाई शुरू की है। जीरो डिस्चार्ज पॉलिसी के तहत ऑटो कोच वॉश प्लांट में रिसाइकिल्ड पानी का प्रयोग किया जाएगा। इस प्लांट की मदद से पानी और बिजली की बचत होगी। धुलाई से पहले स्प्रिंकलर्स का उपयोग कर ट्रेन का तापमान कम किया जाता है। इसके बाद ऑटो कोच वॉश प्लांट में लगा हॉरिजॉन्टल ब्रश नीचे से ऊपर की ओर ट्रेन के सामने वाले भाग को साफ करता है। सामने आने वाले भाग की सफाई के बाद हॉरिजॉन्टल ब्रश ट्रेन की छत दोनों तरफ लगे तीन तीन ब्रश ट्रेन की दोनों साइड की सफाई करते हैं। इस दौरान रिसाइकिल्ड पानी, फोम डिटर्जेंट और आरओ पानी से डिब्बों की धुलाई की जाती है। रिसाइकिल्ड पानी के लिए अलग अलग पाइपलाइन बिछाई गई है। इसके साथ ही डिपो परिसर में एक संयुक्त वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाया गया है, जिससे विभिन्न गतिविधियों के चलते निकलने वाले वेस्ट पानी को रिसाइकिल किया जाता है। शहर में मेट्रो सेवा शुरू होने के बाद ट्रेन व्यावसायिक परिचालन खत्म करने के बाद ट्रेनें डिपो परिसर में धुलाई के लिए पहुंचेंगी। ऑटोमेटिक कोच वॉश प्लांट की मदद से बेहद कम समय में ट्रेनों की धुलाई की जाएगी। SeaNews के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।